आइए हम आगे बढ़ते हैं और यक्ष के द्वारा जब इस तरह से प्रश्न पूछ दिया जाता है, क्या प्रश्न पूछा गया था? प्रश्न पूछा गया था, किम स्विद गुरुतरम भूमि भूमि से बढ़कर क्या है? किम स्विदुच्चतरम च खात, और क्या है जो आकाश से भी या आसमान से भी ऊंचा है? किम स्विद शीघ्रतरम वायो, और क्या है जो वायु से भी तेज चलने वाला है, तीव्रगामी है? किम स्विद बहुतरम तृणात, और घास से भी अधिकता या बहुतायत वाला क्या है? तो ऐसा जब यक्ष ने युधिष्ठिर से प्रश्न किया, तब युधिष्ठिर भी यक्ष की भाषा में अर्थात श्लोक के माध्यम से ही उनको उत्तर देते हुए, सविनय उत्तर देते हुए कहते हैं। क्या कहते हैं, देखते हैं। युधिष्ठिर जी कहते हैं, माता गुरुतरा भूमे खादप्युच्चतरः पिता, मनः शीघ्रतरम वातात् चिंता बहुतरी तृणात्। ऐसा श्लोक के माध्यम से युधिष्ठिर जो है उत्तर देते हैं। युधिष्ठिर ने यक्ष को क्या उत्तर दिया, आप भली भांति समझ रहे हैं। फिर भी हम इस श्लोक में जो कठिन पद आए हैं उन श्लोक पदों को, उन पदों के अर्थों को हम समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि जो संधि युक्त पद हैं, कौन-कौन से युक्त पद हैं जो संधि युक्त हैं, उनका चिन्हांकन पहले करते हैं। तो हम देखते हैं प्रथम पंक्ति में खादप्युच्चतरः, खादपि धन उच्च तरह, यहाँ पर यण स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। खादप्युच्चतरः, खादपि धन उच्चतरः, इस तरह से यह शब्द बना है। क्या? खादप्युच्चतरः, यण स्वर संधि का प्रयोग हुआ। आ, नीचे की पंक्ति है, इसमें हम देखते हैं एक शब्द आया है वातात चिंता, वातात धन चिंता इति वातात चिंता, यहाँ भी व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। शब्द हम देखते हैं शीघ्रतरम, शीघ्र धन तर प्रत्यय का योग हुआ है। इसी तरह से गुरुतरा, शीघ्रतरम कहते हैं तो शीघ्र, शीघ्र धन तर प्रत्यय का योग हुआ है और ये नपुंसक लिंग एक वचन का रूप है। लेकिन हम ऊपर देखते हैं गुरुतरा शब्द प्रयोग हुआ है, ये कैसे बना है? गुरु धन तर प्रत्यय स्त्रीलिंग एक वचन का यह रूप है। ये स्त्रीलिंग क्यों बना? क्योंकि माता के की यह विशेषता बता रहा है, इसलिए माता गुरुतरा भूमे ये कहा गया है। माता मातृ मूल शब्द है, प्रथम विभक्ति एक वचन का यह रूप है। और गुरुतरा मतलब बढ़कर, भूमेह भूमि शब्द है, पंचमी विभक्ति एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है भूमि से। खादपि, खात, अच्छा इसको भी संधि कर सकते हैं, खादपि जो कहा गया है इसको भी हम संधि विच्छेद कर सकते हैं। कैसे? खात धन अपि इति खादपि, यहाँ भी व्यंजन संधि हुआ। तो इस तरह से खादप्युच्चतरः यह जो पद है इसके हम संधि विच्छेद करें तो एक नहीं दो संधियां हैं यहाँ पर, खात धन अपि धन उच्चतरः। तो खात, ख मतलब आकाश, तो आकाश से अपि का मतलब होता है भी, उच्चतरः, उच्च धन तर प्रत्यय के योग से बना है उच्चतरः, ये पुल्लिंग एक वचन का रूप है प्रथमा विभक्ति। तो उच्चतरः और पिता, पितृमूल शब्द है, प्रथम विभक्ति एक वचन का यह रूप है। तो खात आकाश से, अपि भी, उच्च तरह मतलब ऊंचा, पिता अर्थात पिता है। तो मनः, मन, मनस मूल शब्द है, इसका प्रथम विभक्ति एक वचन का रूप बनता है मनः। शीघ्रतरम, शीघ्र धन तर प्रत्यय। वातात, वात मूल शब्द है, इसमें पंचमी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है और इसका तात्पर्य होता है वातात मतलब वायु से, वात से या वायु से। चिंता, बहुतरी, बहुतरी मतलब अधिकता या बहुतायत। तृणात, तृण कहते हैं घास को और तृणात मतलब घास से। तो इस तरह से हम श्लोक में जो विभिन्न पद आए हैं उनका निर्माण कैसे हुआ है इसके विषय में हमने देखा, और श्लोक में विभिन्न पदों का जो प्रयोग हुआ है उन पदों के शब्दार्थ को भी हमने देख लिया, समझ लिया। अब इसके आधार पर हम निश्चित रूप से श्लोक से संबंधित जो प्रश्न पूछे जाएंगे उन प्रश्नों के लिए, प्रश्नों का उत्तर देने के लिए भी हम तैयार हो सकते हैं। तो आइए क्या क्या प्रश्न पूछे जा सकते हैं। जैसे एक तो जो रूप प्रयुक्त हुए हैं, श्लोक में जो रूप प्रयुक्त हुए हैं उन रूपों को पहचानने के लिए कहा जा सकता है। जैसे माता कह दिया गया, माता का मूल शब्द बताइए, विभक्ति बताइए, वचन बताइए, कह बता सकते हैं? बिल्कुल। क्या होगा माता में? माता का मूल शब्द क्या है? मातृ, बिल्कुल सही। विभक्ति प्रथमा, वचन एक वचन। तो इसी तरह से हम विभिन्न पदों की पहचान कर सकते हैं। परीक्षा में एक भिन्न तरह से प्रश्न भी पूछा जा सकता है, जैसे जननी इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। तो जननी इस पद के अर्थ में श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? तो कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? बिल्कुल सही कहा आपने, यहाँ पर माता यह शब्द जो है जननी के अर्थ में प्रयुक्त हुआ है। यदि संस्कृत में उत्तर देना होगा तब क्या कहेंगे? जननी इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति माता। ऐसे ही कहा जा सकता है आपको, माता इति पदस्य विलोम पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम? अर्थात माता इस शब्द के विलोम अर्थ में कौन सा पद इस श्लोक में प्रयुक्त हुआ है? उत्तर क्या होगा? माता का विलोम क्या होता है? माता का विलोम पिता। तो आप उत्तर दे सकते हैं, माता इति पदस्य विलोम पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति पिता। तो इस तरह से विभिन्न प्रश्नों के उत्तर भी हम दे सकते हैं। आइए श्लोक का भावार्थ हम समझते हैं। आ, पूरे श्लोक का भावार्थ भी पूछा जा सकता है परीक्षा में, या श्लोक का कोई अंश भी पूछा जा सकता है। जैसे माता गुरुतरा भूमेः इति पदस्य भावार्थम लिखत, अर्थात माता गुरुतरा भूमेः इस पद का या इस वाक्यांश का या इस वाक्य का भावार्थ लिखिए, ऐसा कहा जा सकता है। तो क्या होगा? तो माता गुरुतरा भूमेः, माता भूमि से बढ़कर है, इतना लिखना है, ये इसका भावार्थ है। तो इसी तरह से जो विभिन्न पद, विभिन्न चरण जो हैं श्लोक में, उनके भी अर्थ हम इसी तरह से बना सकते हैं। जैसे खादप्युच्चतरः पिता, पिता का स्थान आसमान से भी ऊंचा है। मनः शीघ्रतरम वातात्, और मन वायु से भी तीव्रगामी है, अर्थात शीघ्र गति से चलता है, या कहें कि मन जो है वायु से भी तेज चलता है। वायु को पहुंचने में समय लगता है, लेकिन मन को पहुंचने में समय नहीं पहुंचता है। चिंता बहुतरी तृणात, और चिंता तृण या घास से भी बहुत अधिक है, या कहें कि तृण से भी अधिकता में चिंता का प्रभाव व प्रसार होता है। तो पूरा श्लोक का अर्थ आप भली भांति समझ गए हैं। पुनः एक बार देखते हैं। माता गुरुतरा भूमेः खादप्युच्चतरः पिता मनः शीघ्रतरम वाता चिंता बहुतरी तृणात्। श्लोक का अर्थ होगा, माता भूमि से बढ़कर है, पिता का स्थान आसमान से भी ऊंचा है, मन वायु से भी तेज है एवं तृण से भी अधिकता में चिंता है। तो इस तरह से श्लोक के विभिन्न पदों को, भावार्थ को, शब्दार्थ को और अर्थ को हमने भली भांति समझ लिया है। अब हम आगे बढ़ते हैं। जब इस तरह से युधिष्ठिर, यक्ष के द्वारा युधिष्ठिर से जो प्रश्न किया गया और युधिष्ठिर ने उसका समुचित उत्तर दिया, तो युधिष्ठिर के उत्तर से संतुष्ट होते हुए यक्ष पुनः प्रश्न करते हैं। और प्रश्न कैसे करते हैं? पुनः श्लोक के माध्यम से वे प्रश्न करते हैं। क्या प्रश्न करते हैं, आइए देखते हैं। यक्ष कहते हैं, धन्यानामुत्तमं किं स्वित् धनानां स्यात् किमुत्तमम् लाभानामुत्तमं किं स्यात् सुखानां स्यात् किमुत्तमम्। ऐसा यक्ष पुनः एक प्रश्न करते हैं। यक्ष ने अपने इस श्लोक के माध्यम से, यक्ष ने इस श्लोक के माध्यम से युधिष्ठिर के समक्ष क्या प्रश्न रखा, ये हम समझेंगे। लेकिन पहले यह जो श्लोक आया, जो यक्ष ने युधिष्ठिर से कहा, उसमें जो विभिन्न पद हैं उन पदों को पहले देखते हैं। धन्यानाम उत्तमम, अब इस पद को अलग कर दीजिए। यहां पर हम संधि है, संधि को अलग करेंगे तो धन्यानाम धन उत्तमम, यहां पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। स्वित धनानाम, स्वित धन धनानाम, यहां भी व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। स्यात् किम उत्तमम, स्यात् धन किम धन उत्तमम, यहाँ पर दो संधियां हैं। स्यात् धन किम व्यंजन संधि, किम धन उत्तमम, यहाँ भी व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। लाभानाम उत्तमम, लाभानाम धन उत्तमम, यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। स्यात् किम उत्तमम, स्यात् धन किम धन उत्तमम, तो स्यात् धन किम व्यंजन संधि, किम धन उत्तमम, यहाँ भी व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। तो इस तरह से श्लोक में जो संधि युक्त पद थे उन पदों को हमने देखा और उनका संधि विच्छेद क्या होगा और वहाँ कौन सी संधि है, इसके विषय में हमने जानकारियाँ प्राप्त की। आइए अब श्लोक के जो पदार्थ या जो विभिन्न पद हैं उनके अर्थ हम समझने का प्रयास करते हैं। तो साथ साथ हम यह भी देखेंगे उस जिन शब्दों के हम अर्थ देख रहे हैं उन शब्दों का निर्माण कैसे हुआ। धन्या नाम, धन्य शब्द है, षष्ठी विभक्ति बहुवचन का यहाँ प्रयोग हुआ है और इसका तात्पर्य होता है धन्यों का या धन्यों में। उत्तमम मतलब उत्तम, किम मतलब क्या, स्वित आपको बताया ये निपातवाचक अव्यय पद है। धनानाम धनों में, हाँ, धनों, देखिए धन मूल शब्द है, षष्ठी विभक्ति बहुवचन का यह रूप है। धनों में, स्यात् है, किम क्या, उत्तमम उत्तम। लाभानाम, लाभ मूल शब्द है, षष्ठी विभक्ति बहुवचन का यह रूप है। लाभों में, देखिए जब तुलना के अर्थ में आता है तब वहां पर षष्ठी विभक्ति और सप्तमी विभक्ति दोनों का प्रयोग किया जा सकता है, इसलिए यहाँ पर लाभानाम शब्द का प्रयोग किया गया है। और शब्दार्थ देखें तो लाभों का, लेकिन चूंकि यहाँ पर प्रयोग किसके लिए किया गया है, तुलना के अर्थ में किया गया है, इसलिए यहाँ सप्तमी विभक्ति का भी प्रयोग हुआ है। तो लाभानाम उत्तमम, लाभों में, उत्तमम उत्तम या श्रेष्ठ, किम क्या स्यात् है, सुखा नाम सुखों में, षष्ठी विभक्ति, सुख मूल शब्द है, षष्ठी विभक्ति बहुवचन का यह रूप है। तो सुखों में स्यात् है, किम क्या, उत्तमम उत्तम। तो ये श्लोक में प्रयुक्त विभिन्न पद जो हैं उनका अर्थ हमने देखा और इसके आधार पर आ, कुछ प्रश्न पूछे जा सकते हैं। श्लोक के आधार पर कुछ प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जैसे हानि इति पदस्य विपर्यय पदम, विपर्यय या विलोम कहा जाता है। हानि है इति पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, अर्थात हानि इस पद के विलोम में कौन सा पद इस श्लोक में प्रयुक्त हुआ है। तो हानि है, क्या प्रयुक्त हुआ है? हानि का उल्टा क्या होता है? लाभ। ऐसा कोई शब्द यहाँ प्रयुक्त हुआ है क्या? देखिए, हाँ हुआ है। क्या हुआ है? लाभ। लाभा नाम हुआ है। तो लाभा नाम कैसे बना है? ये लाभ मूल शब्द है तो इससे बना है। तो हानि है इति पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति लाभः। दुख इति दुखम इति पदस्य विलोम पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। दुख का विपरीत कौन सा पद इस श्लोक में प्रयुक्त हुआ? इस तरह से सरल सरल प्रश्न पूछे जाते हैं। दुख का विलोम क्या होता है? दुख का विलोम, हाँ बिल्कुल सही कहा आपने, दुख का विलोम होता है सुख। तो ऐसा कोई शब्द प्रयुक्त हुआ है क्या? हाँ हुआ है। क्या प्रयुक्त हुआ है? सुखा नाम, यह शब्द प्रयोग हुआ है। तो दुखम इति पदस्य विलोम पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति सुखम। श्रेष्ठम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। श्रेष्ठ इस अर्थ में इस श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? ऐसा प्रश्न पूछा जाए तब उत्तर क्या देंगे? तो श्रेष्ठ के अर्थ में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? उत्तम। तो श्रेष्ठम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति उत्तमम। एतादृशमेव, ऐसा ही एतादृशमेव वित्तम वा राशिः इति पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। वित्त या राशि इस अर्थ में कौन सा पद इस श्लोक में प्रयुक्त हुआ है? तो इसका उत्तर क्या होगा? उत्तर हम ये कहेंगे कि वित्तम वा राशि इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति धनम। अर्थात वित्त या राशि शब्द के पर्याय के रूप में इस श्लोक में प्रयुक्त पद है धन।
तो इस तरह से जो श्लोक से संबंधित विभिन्न प्रश्न पूछे जा सकते हैं, श्लोक को यदि हम भली भांति समझें तो उसका उत्तर निश्चित रूप से देने में समर्थ हो सकते हैं। आइए तो अब इस श्लोक का हम भावार्थ देखते हैं। धन्यानाम उत्तमम किम, धन्यों में उत्तम क्या है? धनानाम स्यात् किम उत्तमम, धनों में उत्तम क्या है? लाभानाम उत्तमम किम स्यात्, और लाभों में उत्तम क्या है? सुखानाम स्यात् किम उत्तमम, और सुखों में उत्तम क्या है? तो इस तरह से पूरे श्लोक का भावार्थ या शब्दार्थ या अर्थ हम बता सकते हैं। धन्यानाम उत्तमम किम, धन्यों में उत्तम क्या है? धन्यानाम उत्तमम किम स्वेत, धन्यों में उत्तम क्या है? धनानाम स्यात् किम उत्तमम, धनों में उत्तम क्या है? लाभानाम उत्तमम किम स्यात्, लाभों में उत्तम क्या है? सुखानाम स्यात् किम उत्तमम, और सुखों में उत्तम क्या है? इस तरह से आप विभिन्न पदों के भी अर्थ पूछे जाएं तब भी आप बता सकते हैं, या सामूहिक रूप से पूरे श्लोक का अर्थ भी कहा जाए तो भी आप बताने में समर्थ हो सकते हैं। तो यक्ष ने युधिष्ठिर के समक्ष इस श्लोक के माध्यम से विभिन्न प्रश्न रख दिए। अब युधिष्ठिर स्वमत्यानुसारेण अपनी बुद्धि के अनुसार से यक्ष के प्रश्नों का उत्तर देते हुए कहते हैं। क्या कहते हैं? वे कहते हैं, धन्यानाम उत्तमं दाक्ष्यम धनानाम उत्तमं श्रुतम लाभानाम उत्तमं श्रेयः सुखानाम तुष्टिरुत्तमा। तो इस तरह से युधिष्ठिर यक्ष के प्रश्नों का उत्तर श्लोक में देते हैं। युधिष्ठिर ने श्लोक के माध्यम से क्या उत्तर दिया, इसको समझने से पहले हम श्लोक में जो विभिन्न पद हैं, जो संधियुक्त पद हैं, उन पदों को हम सरल करके या सरलीकरण करते हैं। आइए देखते हैं। धन्यानाम उत्तमम, तो धन्यानाम धन उत्तमम, यहाँ पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। इस तरह से धनानाम उत्तमम, धनानाम धन उत्तमम, यहाँ भी व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। लाभानाम उत्तमम, लाभानाम धन उत्तमम, यहाँ भी व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। तुष्टिरुत्तमा, तुष्टि धन उत्तमा, यहाँ पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। तो इस तरह से जो संधि से संबंधित विभिन्न प्रश्न पूछे जाते हैं, आवश्यक नहीं कि व्याकरण खंड से पूछे जाएं, वे पाठांश से भी पूछे जा सकते हैं, इसलिए इनकी जानकारियां होना हमारे लिए आवश्यक है।
आइए हम श्लोक के विभिन्न पदों के अर्थ देखते हैं। धन्यानाम अर्थात धन्यों के या धन्यों में, दाक्ष्यम मतलब होता है दक्षता या चतुरता या कुशलता, धनानाम धनों में, उत्तम मतलब उत्तम, श्रुतम श्रुतम कहा जाता है विद्या को या ज्ञान को जो सुनकर अर्जित किया जाता है। लाभानाम लाभों में, उत्तमम उत्तम, श्रेय श्रेय कहते हैं कल्याण को, कल्याण या परोपकार को। सुखानाम सुखों में, तुष्टि तुष्टि कहते हैं संतोष को, और उत्तमा उत्तम। तो इस तरह से श्लोक में जो विभिन्न पद प्रयुक्त हुए हैं इन के हम अर्थ देखें। श्लोक में जो विभिन्न पद प्रयुक्त हुए हैं उन पदों के शब्दार्थ को हमने देखा। आइए अब हम श्लोक का अर्थ समझने का प्रयास करते हैं। धन्यानाम उत्तमम दाक्ष्यम, दाक्ष्यम अर्थात दक्षता, किसमें? धन्यों में उत्तम दाक्ष्य है, अर्थात कुशलता या चतुरता या चतुरता सबसे उत्तम है, अर्थात धन्यों में सबसे उत्तम दक्षता या कुशलता या चतुरता है। ऐसे ही धनानाम उत्तमम श्रुतम, और जो संसार में, लोक संसार में जितने धन हैं उन सभी धनों में श्रेष्ठ धन कौन सा है? तो युधिष्ठिर कहते हैं तो धनानाम उत्तमम श्रुतम अर्थात सुना हुआ जो ज्ञान है, विद्या है, यह सभी धनों में उत्तम है। ज्ञान को या विद्या को सभी धनों से उत्तम क्यों कहा गया है? क्योंकि अन्य धन जो हैं वे व्यय करने पर खर्च हो जाते हैं, लेकिन विद्या या ज्ञान ऐसा धन है जो खर्च करने पर और बढ़ते ही जाता है। विद्या के संदर्भ में कहा भी गया है विद्या वर्धते एव, अर्थात विद्या व्यये कृते वर्धते एव, अर्थात विद्या जो है व्यय करने पर और बढ़ता है। इसलिए युधिष्ठिर भी कहते हैं धनानाम उत्तमम श्रुतम, अर्थात धनों में सर्वोत्तम सुना हुआ ज्ञान है, विद्या है। लाभानाम उत्तमम श्रेयः, और जितने लाभ होते हैं उन सभी लाभों में श्रेय अर्थात कल्याण या परोपकार ये सर्वोत्तम है। तो कल्याण या परोपकार सर्वोत्तम लाभ है।
सुखानाम तुष्टिरुत्तमा, और सुखों में सबसे सर्वोत्तम क्या है? यह प्रश्न पूछे जाने पर वे कहते हैं कि सुखानाम तुष्टि, सुखों में तुष्टि अर्थात संतोष। आपके पास जितना भी सुख हो, धन का सुख हो, भौतिक सुख सुविधाओं का सुख हो, लेकिन माया का सुख हो, मोह, माया, परिवार आदि सभी से आप सुखी हैं, लेकिन मन में यदि संतुष्टि नहीं है तो उसके आगे ये सब संतोष तुच्छ हैं। इसलिए मन में तुष्टि का होना या संतोष का होना, ये सबसे बड़ा संतोष युधिष्ठिर मानते हैं। वे कहते हैं सुखानाम तुष्टिरुत्तमा, सुखों में सर्वा, सर्वोत्तम सुख क्या है? संतोष है। तो इस तरह से युधिष्ठिर यक्ष के विभिन्न प्रश्नों का उत्तर श्लोक के माध्यम से देते हैं। श्लोक से संबंधित कुछ प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जैसे कहा जा सकता है, चतुरता इति पदस्य पर्याय पदम श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। चतुरता चतुरता इस पद के पर्याय के रूप में इस श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? तो उत्तर क्या होगा? हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, चतुरता इति पदस्य पर्याय पदम दाक्ष्यम इति पदम प्रयुक्तमस्ति। अर्थात चतुरता के अर्थ में दाक्ष्यम इस पद का प्रयोग हुआ है। ऐसे ही कहा जा सकता है, कल्याणम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। अर्थात कल्याण इस अर्थ में, इस शब्द के पर्याय के रूप में इस श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? तो कल्याणम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति श्रेयः। प्रश्न और भी किया जा सकता है, संतोषः इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। अर्थात संतोष इस पद के अर्थ में कौन सा पद इस श्लोक में प्रयुक्त हुआ है? तो संतोषः इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति तुष्टिः। अर्थात संतोषः इस पद के पर्याय के रूप में इस श्लोक में प्रयुक्त पद है तुष्टिः।
तो इस तरह से विभिन्न प्रश्न परीक्षा में, विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो आप भली भांति इन श्लोकों को तैयार करेंगे तो निश्चित रूप से उनका उत्तर देने में समर्थ हो सकते हैं। तो युधिष्ठिर ने श्लोक के माध्यम से अपना उत्तर दिया। उनके उत्तर से संतुष्ट होते हुए यक्ष पुनः उनसे प्रश्न करते हैं। वे प्रश्न करते हुए कहते हैं, क्या कहते हैं? यक्ष अपना प्रश्न रखते हुए कहते हैं, केन स्विदावृत्तो लोकः, केन स्विन्न प्रकाशते, केन त्यजति मित्राणि, केन स्वर्गम न गच्छति। ऐसा यक्ष अपना प्रश्न युधिष्ठिर के समक्ष रखते हैं। यक्ष ने युधिष्ठिर से क्या प्रश्न रखा उसको हम समझेंगे। सबसे पहले श्लोक में जो कठिन पद हैं उन पदों का अर्थ हम समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं जो संधियुक्त पद आए हैं उन्हें हम अलग करने का प्रयास करते हैं, क्योंकि संस्कृत को समझने का एक बढ़िया तरीका है कि इसमें जितने कठिन पद होते हैं उन पदों को यथासंभव हम अलग-अलग कर लें, तो इसके आधार पर हम निश्चित रूप से उसका अर्थ सरलता व सहजता से समझ सकते हैं। आइए देखते हैं, केन स्विदावृत्तो, केन स्विद धन आवृत्तः धन लोकः। तो केन स्विद धन आवृत्तः, यहाँ पर व्यंजन संधि, आवृत्तः धन लोकः, यहाँ पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। ऐसे ही हम देखते हैं केन स्विन्न, केन स्वित धन न, यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। यहाँ जो केन शब्द प्रयोग हुआ है यह किम शब्द का रूप है। तृतीय विभक्ति एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है किससे। तो केन लोकः, लोकः का तात्पर्य होता है, लोकः प्रथम विभक्ति एक वचन का शब्द है और इसका तात्पर्य होता है लोक या संसार। प्रकाशते, प्रकाश, हाँ, यह शब्द कैसे बनता है? प्र उपसर्ग है, काश धातु है, आत्मनेपद, लट लकार, प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है प्रकाशित होता है। न यह अव्यय पद है, निषेधात्मक अव्यय पद है, इसका तात्पर्य होता है नहीं। त्यजति, त्यज मूल धातु है, इसका अर्थ होता है त्यागना या छोड़ना। त्यजति यह लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है, इसका तात्पर्य होता है त्यागता है या छोड़ देता है। मित्राणि, मित्र मूल शब्द है, मित्र का तात्पर्य होता है मित्र या दोस्त। मित्राणि यह प्रथम पुरुष, यह प्रथम विभक्ति बहुवचन का रूप है। नपुंसकलिंग शब्द है मित्र, इसका प्रथम विभक्ति बहुवचन का रूप है मित्राणि। हाँ, लेकिन यहाँ पर जो प्रयुक्त पद है मित्राणि, यह प्रथम विभक्ति का ना होकर के द्वितीय विभक्ति का है। आप सभी जानते हैं नपुंसकलिंग में जितने पद होते हैं, जितने शब्द होते हैं, उन सभी के प्रथम विभक्ति व द्वितीय विभक्ति का रूप एक जैसा होता है। जैसे मित्र, यह नपुंसकलिंग है, इसका प्रथम विभक्ति का रूप और द्वितीय विभक्ति का रूप देखते हैं। प्रथम विभक्ति में रूप होता है मित्रम मित्रे मित्राणि, और इसी तरह से द्वितीय विभक्ति में भी इसका रूप बनता है मित्रम मित्रे मित्राणि। तो यहाँ पर यह जो मित्राणि रूप दिख रहा है, यह द्वितीय विभक्ति बहुवचन का रूप है। स्वर्गम, स्वर्ग को, स्वर्ग मूल शब्द है, यह भी द्वितीय विभक्ति एक वचन का रूप है। गच्छति, गच्छति का तात्पर्य होता है जाता है। गम मूल धातु है, गम धातु का रूप बनता है गच्छ, तो गच्छ का लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप बना है गच्छति, और इसका तात्पर्य होता है जाता है। प्यारे बच्चों, हम इस श्लोक के कठिन पदों को हमने देख लिया, शब्दार्थ को देख लिया, और इसके आधार पर कुछ प्रश्न इससे पूछे जा सकते हैं। जैसे संसारः इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, अर्थात संसार, संसारः इस पद के पर्याय के रूप में इस श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? उत्तर क्या होगा? हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने। तो संसारः इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति लोकः। ऐसे ही प्रश्न पूछा जा सकता है, स्वीकरोति इति पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। एक चीज आपको ध्यान रखना होगा, जब किसी शब्द का पर्याय या विपर्यय अर्थात विलोम पूछा जाता है, तब जो शब्द है उसका अर्थ क्या है यह हमको जानना होगा। जब हम इसका अर्थ भली भांति जान पाएंगे तब उसका शब्दार्थ क्या होगा, उसका पर्याय क्या होगा, उसका विलोम क्या होगा, इसको हम जान पाएंगे और उसके अनुसार से हम श्लोक में जो विभिन्न पद प्रयुक्त हुए हैं उन पदों के आधार पर शब्दार्थ का, या पर्याय का या विलोम पद का पहचान कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो शब्द अभी पूछा गया स्वीकरोति, तो स्वीकरोति का मतलब क्या होता है? स्वीकार करता है। इसका विलोम क्या होगा? स्वीकार नहीं करता है या छोड़ देता है या त्याग देता है। इस अर्थ में इस श्लोक में कोई पद प्रयुक्त हुआ है क्या? देखते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं त्यजति। त्यजति, त्यजति इस पद का अर्थ होता है त्याग देता है। तो स्वीकरोति इति पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति त्यजति। ऐसे ही जो क्रियापद हैं, ध्यान दीजिएगा, केवल शब्दों को ही नहीं, जो क्रियापद हैं उन पर भी आधारित विलोम पद या विपर्यय पद या पर्याय पद से संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं। यथा याति इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। अर्थात याति इस शब्द के पर्याय के रूप में इस श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? तो याति का मतलब क्या होता है? याति का मतलब होता है जाता है। तो इस अर्थ में इस श्लोक में एक पद प्रयुक्त हुआ है, क्या? गच्छति। तो इसका उत्तर क्या देंगे? याति इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति गच्छति। ऐसा कह दीजिए, हो गया, है ना सरल? बस ऐसा ही आपको करना है। आइए हम श्लोक का अर्थ समझने का प्रयास करते हैं। केन स्विदावृत्तो लोकः, अर्थात केन मतलब होता है, अभी आपको बताया, किम शब्द है, तृतीय विभक्ति, एक वचन का ही रूप है और इसका तात्पर्य होता है किससे। तो लोकः, लोका का मतलब होता है संसार, आवृत्तः मतलब ढका हुआ या आच्छादित या व्याप्त। तो केन स्विदावृत्तो लोकः, संसार किससे व्याप्त या आच्छादित है। केन स्विन्न प्रकाशते, किससे प्रकाशित नहीं होता है, अर्थात दिखाई नहीं देता है। केन त्यजति मित्राणि, और किससे या किसके कारण से मनुष्य मित्राणि त्यजति, मित्रों को त्याग देता है। केन स्वर्गम न गच्छति, किसके कारण से मनुष्य स्वर्ग को नहीं जाता है। अर्थात ऐसा क्या है जिसके कारण से व्यक्ति स्वर्ग को नहीं जा पाता है।
तो इस तरह से यक्ष युधिष्ठिर समक्ष प्रश्न रखते हैं श्लोक के माध्यम से। एक बार पुनः देखते हैं। केन स्विनावृत्तो लोकः, केन स्विन्न प्रकाशते, केन त्यजति मित्राणि, केन स्वर्गम न गच्छति। अर्थात संसार किससे आच्छादित है, किससे प्रकाशित नहीं होता है, किसके कारण मनुष्य मित्रों को छोड़ देता है और किसके कारण स्वर्ग नहीं जाता है। तो ये श्लोक का अर्थ हो गया।